Hey guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अभी रिसेंटली में परचेस किया है LG का Dual Inverter AC 1.5 Ton का है, 3 Star के साथ आता है। इसको मैंने अमेज़न से परचेस किया है। अगर आपको ये लेना होगा तो इसका Buying Link डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको परचेस कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका UNBOXING VIDEO भी डाल दिया हूँ, वो भी आप देख सकते हैं, तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दूंगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये एसी के Remote के Function के बारे में। ये एसी का जो Remote का Function है उसमें आप कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं, आपको क्या-क्या फीचर आपको ये Remote में मिल जाता है, सारा कुछ आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूं। और Remote का वीडियो चालू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, SUBSCRIBE कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो रोजाना लाते रहता हूँ। तो चलिए अब हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है LG Dual Inverter AC 2024 का Remote, जो कि आपको कुछ इस प्रकार का दिखाई देने वाला है। इसमें आपको कुछ कुछ चेंजेस हो मिल जाता है, कंपेयर करते हैं पहले के मॉडल से। बटन का जो Function का जो मोड है वही बस चेंज हुआ है, बाकी Remote हैज it is है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों सबसे ऊपर में आपको कंफर्ट एयर का मिल जाता है, यानी कि अगर आपको एकदम लाइट एयर चाहिए, एकदम धीरे धीरे सा हवा चाहिए, हल्का हल्का सा बस आपका रूम को ठंडा करे, तो आपको कंफर्ट एयर मोड में डाल देना है। उसके बाद जो रूम है एकदम जल्दी से ठंडा नहीं होगा, आपको हल्का हल्का ठंडा हवा देगा, इसी को बोला जाता है कंफर्ट एयर। सेकंड में आपको पावर बटन मिल जाता है, अगर आपको एसी को ऑन करना है ऑफ करना है तो आपको ये वाला बटन को आपको दबाना होगा। तो ये रहा इसका दूसरे बटन का Function. तीसरा बटन में आपको दो Function मिल जाता है, एक है लाइट को ऑन करने का और ऑफ करने का, और अगर आप इसको तीन सेकंड अगर दबा के रखेंगे तो ये म्यूट मोड में चला जाएगा। Same as it is comfort air में भी आपको दो मोड मिल जाता है। अगर आप कंफर्ट एयर का बटन को तीन सेकंड के लिए दबा के रखेंगे तो वाईफाई इनेबल हो जाता है। तो ये कुछ इस प्रकार से आपको मिल जाता है। उसके बाद आपको मोड मिल जाता है, बहुत सारा मोड रहता है इसमें। तो जैसे ही आप मोड को दबाते जाएंगे तो मोड जैसे मानसून मोड, कई टाइप का आपको इसमें मोड मिल जाता है इनबिल्ट। तो जैसे आप मोड को एक बार दबाएंगे तो एक मोड आएगा, दूसरा मोड आएगा, तीसरा मोड आएगा, चौथा मोड आएगा। इस प्रकार से आप मोड को चेंज कर सकते हो। और नॉर्मल आपको पहले वाला मोड लाना है तो बस आपको ये बटन को दबाते जाना है, वो ऑटोमेटिक फिर आ जाएगा। और जैसे हम मोड को चेंज भी करेंगे तो आप देख सकते हैं मोड को हम अगर हम चेंज करेंगे तो यहाँ पे आपको पूरा दिखाई देगा। जैसे देख सकते हैं मानसून मोड, ये देखिए ये फैन मोड आ गया और ये आपका नॉर्मल मोड आ गया। तो इसमें आपको तीन मोड मिल जाता है। उसके बाद ये टेम्परेचर अप डाउन करने का है, ये देख सकते हैं इसमें डाउन अभी 25 हो गया, अब डाउन करना है तो 24, 23, इस प्रकार से आप इसको डाउन कर सकते हैं। ये आपके फैन स्पीड का है, जैसे कि आप देख सकते हैं फैन स्पीड 1 में है, अभी 2 में है, उसके बाद 3, 4, 5, तो कुछ आपको इस हिसाब से इसमें आपको मोड मिल जाता है।
उसके बाद इसमें आप देख सकते हैं सिक्स इन वन मोड मिल जाता है, यानी कि जैसे डेढ़ टन है उसको आपको एक टन बनाना है, आधा टन, पौन टन, जितना भी आपको बनाना है आप उसके हिसाब से बना सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं एसी 80 में चला गया अभी, उसके बाद 60 में चला गया, उसके बाद 40 में चला गया, ये 40 आपका हाफ टन बन गया। और ये जो आपका है ना 60, ये आपका एक टन बन गया। और अब आप देख सकते हैं इसमें आपको six in one A C plus four आपको लिखा हुआ मिल जाता है, यानी कि अगर आपका एसी डेढ़ टन का है तो उसको आपको एक टन का बनाना है, डेढ़ टन का बनाता है बनाना है, zero point seven five ton का बनाता है तो आपको तो दोस्तों आपको यहाँ पे मिल जाता है एक button six in one A C plus four का। तो ये वाले मोड में आप एसी आप जैसे कि आपका डेढ़ टन का है तो दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है six in one A C plus four function button. तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि आपका एसी डेढ़ टन का है तो आप उसको वन टन बना सकते हैं, zero point seven five ton बना सकते हैं, zero point five zero ton, आधा टन बना सकते हैं। तो जैसे ही आप इसको दबाएंगे तो अभी एसी में है, उसके बाद ये 80 हो गया, देख सकते हैं एक टन हो गया, उसके बाद ये आपका zero point seven five ton हो गया और ये हो गया आपका आधा टन। तो आप इसके मदद से आप अपने एसी का टन को भी कन्वर्ट कर सकते हैं, कन्वर्टेबल कर सकते हैं, इसलिए इसको कन्वर्टेबल बोला जाता है। उसके बाद आप टेम्परेचर को अप डाउन इससे कर सकते हैं। विराट डाइट ये देख सकते हैं, ये हिमालय कूल के नाम से आता है, ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको विराट मोड लिखा हुआ मिल जाता है। ये पहले के एसी में हिमालय कूल के नाम से आता है और आप देख सकते हैं एचसी आपको लिखा हुआ मिल जाता है। ये देखिए अभी एचसी है, उसके बाद ये डीसी है, तो इसमें आपको दो मोड मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्विंग मिल जाता है, एक आपका अप एंड डाउन। उसके बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे स्विंग मिल जाता है, एक है आपका अप एंड डाउन स्विंग और एक है आपका लेफ्ट एंड राइट स्विंग। तो इसमें अप और डाउन होता है। उसके बाद आपको स्विंग मिल जाता है, ये देख सकते हैं ये अप एंड डाउन स्विंग का है। उसके बाद ये आपका ऊपर नीचे का है, यानी कि एक आपका जो स्विंग है वो लेफ्ट और राइट होगा और एक है अप एंड डाउन होगा। तो ये दोनों स्विंग बटन उसके लिए काम आता है, एक आपका ऊपर नीचे करेगा और एक आपका लेफ्ट से राइट और राइट से लेफ्ट करेगा। उसके बाद ये रूम टेम्परेचर का है बटन, और अगर आप इसको पाँच सेकंड के लिए दबा के रखेंगे तो ये डायग्नोसिस के नाम से भी काम करेगा, आपका डायग्नोसिस मोड में ये चला जाएगा। तो ये रहा ये बटन। उसके बाद सेटअप बटन में आपको स्लीप मोड, टाइमर, अगर आपको टाइमर लगाना है तो जैसे आपको टाइम सेट करना है या किसी भी चीज़ को सेट करना है तो ये अप का है, ये डाउन का है, आपको दोनों बटन मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे Function बटन मिल जाता है, और अगर आपको किसी चीज़ को सेट करना है, कैंसिल करना है तो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं और यहाँ से आप कैंसिल भी कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ चीज़ आपको इसमें मिल जाता है और सबसे नीचे में आपको LG का ब्रांडिंग मिल जाता है। तो दोस्तों जो LG dual inverter AC 2024 का Remote है आपको ये कुछ इस प्रकार का मिल जाता है। इसमें आपको ये सारा जो फीचर है जो आपको कुछ इस प्रकार का दिया गया है। तो कुछ कुछ बस बटन में जो Function का नाम है वही बस चेंज हुआ है, बाकी Remote आपको एज इट इज पहले जैसा वाला ही मिल जाता है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसे लगा बताइएगा जरूर। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, SUBSCRIBE कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो रोजाना लाते रहता हूं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care.